सब्सक्राइब करें LPatel चैनल को और बेल आइकन दबाएँ किसानी संबंधित जानकारी यूट्यूब पर देखने के लिए।
तो मेरा नाम है लखन, आप देख रहे हैं LPatel चैनल। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि चने में किस समय पानी देना चाहिए जिससे हमारी पैदावार जो है वो अधिक से अधिक हो। तो इसके लिए दो तरीके होते हैं। काफ़ी जगह पे क्या होता है कि एक ही पानी देने की व्यवस्था होती है, उनके लिए भी बताऊंगा, और दो पानी देने के लिए जिनके यहाँ पे व्यवस्था होती है उनके लिए मैं एक बहुत बढ़िया तरीका बताऊंगा जिससे कि आपकी उपज सीधे तौर पे बढ़ेगी। और ये बहुत बढ़िया तरीका है। इससे हमने हमारे गांव में करीब करीब चौदह कुंटल प्रति एकड़ तक का उत्पाद हमने लिया है, वो भी तुलाई के समय के नापने के अनुसार। और अगर देखा जाए तो ये विधि जो है बहुत आसान है और सभी किसान भाई इसे कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा जानकारी दी गई है मेरे द्वारा। और मैंने करीब करीब इसको बनाने के लिए एक साल की मेहनत की है। मतलब पिछले साल जो प्रैक्टिकल किया उसको इस साल भी एनालाइज किया और इस बार भी उससे प्रॉफिट हुआ, तब जाके मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि अपने किसान भाइयों को ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी जानकारी मिले। तो चलिए बात करते हैं कि पानी देने का तरीका क्या है। तो पहले आप जो बुआई होती है, ज़्यादातर किसान भाई पानी दे देते हैं, उसके बाद चने को बोते हैं, और कुछ किसान भाई बोने के बाद पानी देते हैं, तो वो उस कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, वो किसी टाइम पे भी आप कैसे ही भी कीजिए स्टार्टिंग में। उसके बाद जो पहला पानी है वो आप जब चने हल्के काले पड़ने लगे, वो अवस्था होती है बीस से पच्चीस दिन की, उस समय आप पानी दें। आप देखें पहले कि चना हल्का काला हो रहा है, उसके बाद इस पानी को दें। उससे क्या होगा कि चने की ग्रोथ भी अच्छी होगी, आप कटाई भी नहीं कराओगे उसकी, मतलब कटिंग भी नहीं करोगे, तब भी वो बहुत ज़्यादा फैलाव पे रहेगा और बहुत बढ़िया ग्रोथ करेगा। तो बीस से पच्चीस दिन वाला पानी सभी किसान भाई देते हैं, लेकिन उसके बाद क्या करते हैं, काफ़ी किसान भाई कहते हैं कि आधी फली बनने के बाद हम पानी लगाते हैं, लेकिन वो गलत तरीका है। पानी तब इस देना स्टार्ट कर दें दूसरा पानी जब हल्के फूल दिखना चालू हो जाए। जैसे कि मैं आपको मेरे खेत की वीडियो बता रहा हूँ, इसमें पूरी डिटेल है, पहले मेरे गेहूँ चने कैसे थे, उसके बाद कैसे हुए और कंडीशन है। ये मैंने इसमें एक बार कोलपा भी चलाया है ये यही खेत में, उसकी भी वीडियो आपको दिखा सकता हूँ इसी में। इसमें मैंने क्या पहला पानी दिया, उसके बाद ये दूसरा पानी है, और दूसरे पानी को हम अब जो फूल एक दो दिख रहे हैं अभी मेरे खेत में, इसके बाद मैंने लगाया है। और इसके बाद की कंडीशन बताऊंगा जो एक नेक्स्ट वीडियो है उसमें कि अब हमारा खेत जो है वो कैसा हो गया, मतलब कितना फूल है और फल कितना ज़्यादा आ रहा है, इस मात्रा के भी बारे में बताऊँगा। तो ये जो है अभी आप देख रहे होंगे कि हमारे उसमें एक को एक दो एक दो फूल दिखने लगे हैं। अब ये जो फूल खिलने लगे हैं कहीं कहीं पे, अब हम इसमें पानी स्टार्ट करेंगे। इसमें हम कोई भी टॉनिक और कोई भी चीज़ का भी स्प्रे बिल्कुल भी नहीं किया है। ये चना खुद के फुटाव से इतना सब कुछ हुआ है इसमें। तो चने में ये खुद से इतना फुटाव है और ये कंडीशन बन रही है। अभी हमने पानी बिल्कुल भी नहीं दिया है। अभी इस समय हम पानी देंगे, एक दो फूल जो दिख रहे हैं। क्या है, वैज्ञानिक विधि के अनुसार वो कहते हैं कि जब भी फूल आना स्टार्ट हो जाए या फिर फूल आ जाए अवस्था पे, तब इसमें पानी नहीं देना चाहिए, उससे चने की वेजिटेटिव ग्रोथ बढ़ जाती है। लेकिन मैंने जो प्रैक्टिकल किया है उस हिसाब से तो ये सही नहीं लगता मेरे को कि फूल आते और कुछ दिखने लगे जब आप पानी देते हैं तो मेरी पैदावार हर साल बढ़ी है। दो साल की रिसर्च है इसलिए मैं बता रहा हूँ कि हर साल बढ़ी है। इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि जब एक दो एक दो फूल आपके पौधों पे दिखने लगे तब आपको पानी देना है। इसके बाद पानी बिल्कुल भी नहीं देना है। अगर आपकी मिट्टी काली है या फिर पीली मिट्टी है, जो हैवी सॉइल जिसे कहा जाता है, जो भारी मिट्टियाँ होती हैं, जो पानी ज़्यादा संग्रहित करती है, उनमें तो बिल्कुल भी पानी नहीं देना है जब तक कि आपकी फसल आ नहीं जाए। और अगर आप रेतीली मिट्टी में अगर इसे बोते हैं, सत्तर प्रतिशत आपकी फलियाँ बन जाए, तीस प्रतिशत के फूल बचें, तभी आप उसमें पानी लगाएं, वरना उसमें भी बिल्कुल ना लगाएँ, क्योंकि उससे पहले अगर आप लगाएंगे तो नुकसान होता है, वो मैंने चेक किया है। और ख़ासकर ये बात आपको याद रखना है कि आपकी अगर भारी मिट्टी है तो बिल्कुल भी पानी नहीं लगाना है, और अगर हल्की मिट्टी है तो सत्तर प्रतिशत फलियां बनने के बाद पानी लगाना है। अगर आप पचास प्रतिशत से पहले लगा देते हैं या फिर पचास प्रतिशत पे लगाते हैं तो उसमें क्या होगा कि जो फलियां रहती है वो बन तो जाती है, लेकिन उसके अंदर दाने का अंश नहीं बैठता है। उसको आप निकालेंगे तो वो उसमें बिल्कुल हवा रहती है और कुछ भी नहीं निकलता है। पानी का ही समय आपको ध्यान रखना है। चने में सबसे ज़्यादा अगर किसी चीज़ से आप पैदावार बढ़ा सकते हैं तो वो पानी से। कोई भी टॉनिक काम नहीं करता जितना पानी अच्छे से काम करता है। आपकी पानी की टाइमिंग सही है तो आपकी पैदावार बहुत अच्छी होगी। और अगर जो सिंगल पानी देते हैं, जिनके यहाँ एक ही पानी की व्यवस्था है, तो वो करीब जब फूल इक्के दुक्के दिखना चालू हो जाए, मतलब एक दो दिखना चालू हो जाए, तब लगाएं पानी। उससे क्या होगा कि आपकी फल भी आ जाएंगे और आगे पानी की भी आपके पास व्यवस्था नहीं रहेगी, तो आपको नुकसान नहीं होगा, अपना चना पक जाएगा। तो यही है इस वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी ही किसानी संबंधित वीडियो आपको मिलती रहे।